हेलो गाइज वेलकम टू रियल काफेक्स एंड कैसे आप सब लोग आज की वीडियो में आपको बताऊगा कि पंच सिटी में क्या आवरेज निकाल के दे रही है मुझे और आप भी कैसे इस कार से आवरेज निकाल सकते हो तो कई लोग का कहिना है कि पंच उनको आवरेज नही कि आप कैसे इस कार से अचे हमालेज निकाल सकते हैं यहां पर जो मुझे पंच से काफी काम आवरेज बिल रही है और कई लोग मुझे पूछते हैं तो करने पहले मैं आपको अपनी अवरेज रिखा देता हूं अजर आप देख रहे होंगे यहां पर जो मुझे करिंट 111 km run किया है और यह 111 km है यह पूरे city के है तो इस वे जो पूरी भी km मैंने run किया यह city driving है और city driving पर मुझे अभी यह 15 के average हो कर रहा है तो मैंने पहले भी कई अपने वीडियो में बताया है कि यार आपको अगर पंच से average निकालनी है तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा और आज मैं सब वो ही बाते आपसे फिर से discuss करना जाता हूं क्योंकि कई लोग मुझसे पूछ नहीं है कि क्यों हमारी कार average नहीं दे पारी और क्यों हमारी कार में average नहीं आ रही है तो वैसे हम आपको पहले बता हूं initially मेरे को भी ऐसा लगता था कि पंच में average issue है और पंच एक अच्छे average नहीं निकाल पके दे रही मुझे because initial days पे जब मैंने ये कार ले थी तो ये कार में मुझे initial time पे मुझे भी 8-10 कभी 11-12 की mileage मिलती थी इस सदा mileage की कभी नहीं के initials तो मैं आपको बताता हूं कि क्या चीज़े मैंने करी और क्या चीज़ों के बाद जाके मेरी mileage improve हुई है और वह इसी ज़े आप भी अपनी कार में कर सकते हैं और उनी चीज़ों का आपको ध्यान लखना पड़ेगा अगर आपको इस कार से mileage निकालनी है तो तो थोड़ा गारी स्टार्ट करते हैं और चलते हैं आपसे बात करता हूं कि आपको इस कार को चलाते वक्त किन चीज़ों का ध्यान लखना चीज़े तो जैसे अगर पहले मैं इसको इस आइडल पोजिशन पे लाता हूं आप देखिंगे मैंने कार स्टार्ट है और अगर आप इसका आर्प्यम मेटर देखोगे तो इसका आर्प्यम मेटर अभी हमारको अराउंड 950 तू 1000 के नीचे आपको दिख रहा है तो इतने पे इसका आर्प्यम रहता है आइडल पोजिशन पे और जैसी आप इनिशल गेर डालोगे या जैसी पहले तो मैं एक ट्रीट कर लूँ और यह इसका आर्प सोच रहे हैं और अब बात करते हैं तो करें एकार को as बूल जाओ कि आप उस तरीके से चलाओ गे तो इस से आपको भी mileage निकाल पाओ गे इस car को आपको बड़े ध्यान से चलाना होगा, बड़े अराम से चलाना होगा, इस car में जितना आप rash drive करोगे, उतनी इस mileage की आपको drop होती भी दिखेगी, तो इसका आपको बिल्कुल ध्यान लखना है कि आपको इस कार को जादा एक्सलेट रही करना है जितना आप इसको एक्सलेट करोगे उतनी ही इसकी मालेज डाउन होगी तो इन चीजों का अमारे को ध्यान रखना है आपको ट्राय करना है कोशिश करनी है कि आप जितना कम हो सके गेर शिप्ट करें जितना वह बिकाज कई लोग क्या करते हैं उन्हें देख रहा है आगे रेल लाइट है आगे उन्हें रुखड़ा है बट फिर भी वह अपनी स्पीड उतनी ही रखते हैं मेंटेन करते हैं स्पीड ड्रॉप नहीं करते हैं और इन्हें फिर ब्रेक लगाते है तो अगर आपका एक ड्राइविंग पेटन उस इसको बार बार accelerate करें तो इस तरीके से इस कार को ड्राइब आप नहीं कर सकते है अगर आप ड्राइब करोगे तो आपको वह मैलेज निकालके नहीं निगी कभी ये कार तो इन चीजों का ध्यान रखें इसको जब भी चलाएं एक ट्राइ करें कि आपका acceleration ज्यादव ना रहे इस कार पर ज्यादा accelerate ना करें इस कार को लाइट फूट चलाना है आपको इस कार को और जो इसकी shift गेर shift रखना है वो 2000 RPM के नीचे नीचे रखना है जितना हो सके आपको speed भी एक maintain speed करके चलाना है एक Philippe मैंने रहे करके चलाना है जाबh को उससी इसको शीदे कर दो कभी सीदे 64 पर कभी जादा करकी अब करके पैसी पिर जीदे करके करना है उस सरी है उसको देखो याद जो अगर बंदा अगर है जो performance oriented car चाहता है और जिसको निकाल अपनी car से performance की उमीद रखता है कि वो उसको उतनी अच्छी high performance चाहिए जिसको अपनी car से तो मुझे नहीं लगता आपको इस car की तरफ जाना चाहिए अगर आप एक normal way में car drive करते हो ज्यादा accelerate नहीं करते कार को 60-70 के बीच में cities में drive करते हो और अगर आप highway में जाते हो तो around 8200 के बीच में आप drive करना पसंद करते हो तो आप obviously इस car की तरफ जा सकते हो या आपको अच् average के मामले में परिशान नहीं करेगी जैसे आपने मेरी पहले वीडियो में भी देखा होगा जैसे मैंने इसका tank to tank test भी किया था उन वीडियो में भी आपने देखा होगा इसने मुझे highways में भी 21 plus mileage निकाल के दिया था अब लोग कहेंगे यार इसके MID पे मत जाओ 15 आपको शो तो जो इसका MID में शो करता है वो कावी actual mileage शो करता है अगर किसी को doubt है तो link बिटन पे आप जाके वो वीडियो चेक कर सकते हो उसमें आपका doubt clear हो जाएंगे कि इसके MID और actual mileage में कितना difference आता है तो guys यही कुछ point है जो आपको ध्यान लगना पड़ेगा एक इसमें instant fuel economy का graph आता तो जितना try करेंगे और आप ध्यान देना कभी आप जब इसको accelerate करोगे इस कार को तो यह बाहर आपको नीचे जाते भी दिखाई देगा तो इसका यह है जितना यह बाहर आपका उपर रहेगा उतनी ही गाड़ी आपका अच्छा economy निकालेगी जरूरत से जादा acceleration नहीं करन इस कार को तो यही कुछ पॉइंट है इसका आप ध्यान रखोगे तो आप इस कार से एक decent mileage निकाल सकते हो वाइस यह शॉट सी वीडियो है यह वीडियो मैंने इसलिए बनाई है विकास मुझे कई queries आई थी कि यह हमार को यह car mileage नहीं दे रही आपको यह car कैसे mileage दे दी है तो अगर आपके वीडियो पसंद आए तो please like to this video मैं मिलता हूँ आपसे next video मैं तब तक के लिए bye